ओके, तो 3 लेटर वर्ड सिखाने की दो मेथड्स होती हैं as per my knowledge. First जो आप ये अभी देख रहे हैं break and blend method, and second जिस तरह से मैंने सिखाया है। तो इस तरीके में ज एम जैम रु एम रैम ऐसे reading सिखानी होती है, which is very tough as per my knowledge. तो इजी वे कौन सा है सिखाने का, ये जानने के लिए ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए।
Hello friends, to my channel Life Simplified by Sarika.
Hello friends, welcome back to
तू बोल बोल
Life Simplified
मी बोल
by
Spruha असं
not by Spruha, by Sarika.
ए नाही रे नाही रे.
Okay, Life Simplified by Spruha. So in our last video हमने देखा है फोनिक साउंड के एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन कैसे करने हैं। ओके, सो अगर आपके बच्चों को फोनिक साउंड एग्जैक्टली प्रोनाउंस करना आ रहा है both in the sequence manner and in the random manner, तो आप नेक्स्ट स्टेप सिखा सकते हैं बच्चों को reading. आपसे हम देखने वाले हैं reading कैसे सिखा सकते हैं हम बच्चों को। ओके, सो स्टार्ट होगा वोवेल के साउंड से। सो वोवेल कौन कौन से हैं वो देख लेते हैं पहले। ओके, सो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ए लेटर का साउंड which is एह। ओके, तो एह साउंड से कौन कौन से वर्ड्स बच्चों को सिखाने हैं वो देख लेते हैं। So let's start with the A sound. A का साउंड क्या है गुड्डा?
A
very good. से हम कैसे सिखा सकते हैं ये अब हम देखेंगे। ओके स्पृहा, आपको मेरे पीछे बोलना है ए M M A N N A P app
A M M A M N A P F
A
A T at A B F
at A B ab A D ad A G egg.
A D at A G Egg.
Okay, so अब ये वापस हमें स्पृहा अकेले करके दिखाएगी। Okay, Hmm, start.
Yes.
<laughs> We go.
A M M
Very good girl. Next.
A M N
Hmm hmm very good. Next.
A अरे क्या A P Apple A T Apple A P Abu A G A G.
हाँ, ऐप वालों रीड कर। हाँ हाँ कर। Very good. Wow. Good girl Spruha.
A M M A M M.
Very good.
जाऊ का?
हाँ।
ओके, सो बुक्स में ऐसे टू लेटर वर्ड्स के रिगार्डिंग कोई वर्कशीट्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैंने ये खुद से match the pair worksheet ready करी है क्योंकि मुझे यह इम्पोर्टेंट लगा, क्योंकि मैच द पेयर करते वक्त वो अपने आप से उसको रीड कर रही थी अच्छे से।
वेरी गुड। हाँ, नेक्स्ट।
ओके, सो वर्कशीट्स की हेल्प से उनकी रिवीजन अच्छे से हो जाती है क्योंकि ये बेस है टू लेटर वर्ड्स, इसी के
ओके। एन।
N A
हेल्प से आगे बच्चे थ्री लेटर वर्ड्स reading सीखेंगे अच्छे से।
ओके, ठीक है। नेक्स्ट।
A B A B
हम्म, very good.
A B.
हम्म, नेक्स्ट।
Complete. A D A D.
हम्म, हम्म, हाँ
इथे एक, इथे ती ए आ गु अगु.
हाँ, हम्म, हम्म। <laughs> गुड्डा, अबे मैं थने वर्ड्स क्यों है वे तू लिख कर बता मैंने।
हम्म हम्म ओके.
ओके, हाँ बोलो, लिखो एब।
आबू म्हणजे बू आबू
हम्म, हाँ लिखो। यस, एब।
ए आणि बी.
हाँ करेक्ट, लिखो।
इथे ना
यस।
ए
हम्म,
बू पुसना
हम्म, हाथ काट। करेक्ट,
बू ही
वेरी गुड। अभी लिखो एग।
आगू
हाँ, हम्म, बता।
अगु.
Very good.
Okay, as you can see, she is pronouncing all the words like ab, ag, but it's really completely fine because अब तक बच्चों को क्या आदत होती है, अलग-अलग लेटर्स प्रोनाउंस करने की आदत होती है। So they are really confused right now how to pronounce that two letters in a way that it will form a word. So please help them. अगर आप उनकी छोटी-छोटी मिस्टेक्स पॉइंट आउट करते रहेंगे तो it will hammer their confidence level. Okay, so do not point out their mistakes again and again. Okay, so three letters word सिखाते वक्त, uh, टू मेथड्स होती हैं as per my knowledge. So first method होती है ब्रेक एंड ब्लेंड मेथड, जो ये अभी आप देख रहे हैं। इसको रीड करने का तरीका होता है ज एम जैम र एम रैम। लेकिन जितना मैंने इसको एक्सपीरियंस किया है, ये मुझे द टफेस्ट मेथड लगी है, क्योंकि इस मेथड से आप बच्चों को स्पेलिंग लर्न कराना नहीं सिखा सकते। ये मेथड बहुत टाइम कंज्यूमिंग है।
अगर इस मेथड से हम जाएंगे तो पहले हमें बच्चों को ब्रेक करके reading सिखाना होता है एंड then next step होता है सेकेंड स्टेप कि C A T cat, M A T mat, ये लर्निंग होता है। ओके, सो मैंने स्पृहा को बेसिकली कैसे सिखाया है, अभी एग फैमिली का अगर चल रहा है तो उसे अगर मुझे एग फैमिली के ही वर्ड्स, अ, सिखाने हैं तो मैंने कैसे सिखाया है, B A G bag, T A G tag. Okay, so for two letter words हम ये break and blend method apply कर सकते हैं। This is really easy for only two letter words. लेकिन जब बच्चों को थ्री लेटर वर्ड सिखाना होता है तब ये मेथड हम नहीं अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो अगर आपके बच्चों का फोनिक्स परफेक्ट हो गया है, उन्हें एकदम अच्छे से फोनिक्स साउंड्स आते हैं, तो really don't worry about them, they will definitely learn the spelling easily. लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिए, एक फैमिली अगर आपने सिखाना स्टार्ट किया है तो at a time only three या फाइव वर्ड्स ही बच्चों को सिखाइए प्लीज़, और एट अ टाइम एक ही फैमिली हम कंप्लीट करेंगे। अगर मैंने ऐब फैमिली ली है तो सिर्फ कैब या जैब यही स्पेलिंग्स मैं कंप्लीट कराऊंगी, और उसके पहले जितने भी स्पेलिंग्स हो, हो गए होंगे उसकी रिवीजन तो कंटिन्यू रहेगी ही। ओके, सो क्विकली अब देख लेते हैं डेमोज कि स्पृह किस तरीके से ये रीड करके वर्कशीट सॉल्व कर रही है। हाँ,
P A N pen.
Correct,
R A T rat.
Very good.
Rat rat. Rat. A P man.
Where is the map?
Hmm, this C
Correct, match. Is a very good.
tag.
अभी मैन का स्पेलिंग बोलो।
M A N man.
Correct. अभी क्या मिसिंग है वहां पे?
A
Very good girl.
A
हाँ, now tell me the spelling of can.
C A N can.
Very good. Now write down.
Can A P map.
Very good girl.
मी स्वतः केलाय.
Very nice.
T A G
हाँ, बोलो टैग।
टॅग.
ओके ओके, अभी यहाँ पे ये पिक्चर्स आइडेंटिफाई कराने हैं बच्चों से, एंड then यहाँ पे जो स्पेलिंग्स हैं उनमें से स्पेलिंग सॉर्ट करके करेक्ट स्पेलिंग यहाँ पे लिखना है। ओके, दिस, हाँ, what is this Spruha?
Van.
हाँ, फैन का स्पेलिंग बोलो।
V A N van.
हाँ, राइट डाउन here.
V ना V N A V
हाँ, हम्म, अच्छे से लिखना। हाँ,
A
Very good.
N
बोलो।
Van.
Very good girl. Then next, what is this?
Cap.
हाँ, ओके। कैप का स्पेलिंग बोलो।
C A P
हम्म बोलो बैग का।
B A G bag.
Very good girl.
B ना B
हम्म हम्म
A
okay.
G
हम्म
bag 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 bye bye.
<laughs> Bye bye किसके? अभी ये कही है।
Bat.
हम्म बैट का स्पेलिंग बोलो।
B A T bat.
हम्म हम्म करेक्ट है, लिख।
A
हम्म T hmm
T A G tag.
hmm hmm Very good. Cat का स्पेलिंग बोलो please.
C A T cat cat cat.
High five.
Hello friend.
The next is
Piano.
spelling बोलो, यहाँ पे देख के बोलो please.
Okay teacher.
<laughs> Thank you Spruha, बोलो।
P A
P, yes, correct.
N pan. ना Welcome teacher.
Thank you Spruha.
पसंद आया तो लाइक किए, शेयर किए। नेक्स्ट वीक के लिए बाय बाय। इतने लाइक दीजिए।
<laughs>